असलामों अलेकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर से एक और important session के साथ हाजिर हूँ और आज जो हम topic यहाँ पे discuss करने वाले हैं, वो है canal system of Jumu and Kashmir काफी important बनता है हमारे लिए और हमारे exam point of view से अब जो यह topic है ना, जो हमने revision series start की है, geography of Jumu and Kashmir की यह उसी के related है और उसी का part है, अब यहाँ पे जो हमने already topics cover किये है एक ही वीडियो में, वो है physical divisions of Jumu and Kashmir, mountains of Jumu and Kashmir, glaciers of Jumu and Kashmir, passes of Jumu and Kashmir और rivers of Jumu and Kashmir, I hope आपने वो वीडियो चक की होगी और फिर ही इस वीडियो पे आए होगे अब उसका link भी आपको नीचे description में मिलेगा, अगर आपने अभी तक check नहीं किया है, आप वो check कर सकते हो बागी, जिसको detailing सुननी है, वो आराम से इस वीडियो के साथ बढ़ेगा आके, और जिसको सिरफ mcqs allo करने है वो सीधे skip करेगा, जो मेरी detailing part है, और सीधे mcqs पर ही shift हो जाएगा, वो इसके end पर आ, end के 5 minute पर देखेगा अब यहाँ पर हम शुरू करते हैं अपने इस session को, उससे पहले आप like करिए इस session को देखें यहाँ पर question की और, I hope अभी तक कि आपकी नजर में ही होगा पिछले session के end पर मैंने इस question को आप से पूछा था, बड़ा ही important session हुआ था हमारा जिसमें हमने काफी important चीज़े discuss की, अब जो वो session था, उसको हमने इस question के साथ end अप किया था अब यह जो यह question है, यह है, कैनाल सिस्टम के बारे मैं, पूछ रहा है कि कौन सी कैनाल, irrigation facility प्रोवाइड करती है, fields और जुमूरीजन के और इसका जो correct answer है, वो है, रनबीर कैनाल, इतना मैं expect करता हूँ, कि आप सब उन्हें इसका correct answer किया होगा अब यहाँ पे पहली चीज आती है, कैनाल, कैनाल होती क्या है, यह हमारे पास artificial waterways होते हैं, जिनके through हम water या irrigation facility प्रोवाइड करते हैं, किसको agricultural fields या agricultural land को पहली चीज, simple चीज है, यह आपको पता होनी चाहिए, दूसरी चीज, हमारे पास कुछ और systems है, जिनके through हम land को water प्रोवाइड करते हैं, उसमें हमारे पास पहली number पे क्या आती है, कैनाल सिस्टम, यह तो पहला हुआ, दूसरा number हमारे पास liver system, तीसरा number हमारे पास lift irrigation, और च पहली चीज, आपको यहाँ पर याद रखनी है, इसमें जो सबसे important है, वो है कैनाल सिस्टम, क्यूं है important, क्यूंकि 80% of land जो है जुम्मो एंड कश्मीर में, उसको irrigation किसके through provide होता है, कैनाल सिस्टम के दूआरा, यह आपको पहली चीज याद रखनी है, अब यहाँ पे कुछ important कैनाल से है, जिनको हम one by one देखेंगे, जो काफी important बनती है हमारे लिए, देखे, हम पहले start करते हैं, रनबीर कैनाल से ही, यहाँ पहले screen को clear करता हूँ, फिर आप आराम से सुनिए, देखे, रनबीर कैनाल अगर आपको अगर पूछा जाएगा ना, कि हैं कहाँ पे, यह आ अब जो यह कैनाल होती है, यह आपको हमेशा किसी रिवर के side by side मिलेगी, और यह उसी रिवर से पानी लेती है, इतना आपको याद रखना है, अब यहाँ पर यह किस रिवर के side by side है, यह है रिवर चनाब, जो हमारे पास है, उसी के left bank पे है, यह क्या है, left bank पे हमारे पास क आता है RS पूरा जो सेक्टर आता है ना रंबीर सिंग पूरा जिसको आप बोलते हो उसको ये वाटर प्रोवाइड करती है और यही वज़ा है जिसके जिससे हमें वो most fertile मिलती है एक तो आपको पता ही है वो हमारे पास northern plains का पार्ट आती है दूसरी चीज हमारे पास जो उसका irrigation प्रोवाइड होता है वो इसी के नाल के फ्रोवाइड होता है इसी की वज़ा से वो high production देती है किसका wheat और rice का और जिसकी quality very high होती है जैसे आपको बासमती rice का पता है बासमती rice का आपको पता होगी RS पूरा उसके लिए जाना जाता है यह आपको पहली चीज याद रखनी है दूसरी चीज अगर आपको बोला जाएगा ना इसके अंतरगत कितना area आता है मतलब कितने area को यह water provide करती है वो है one lakh acres को यह आप याद रखोगे काफी important है अब यहाँ पर दूसरी हमारे पास है इसी के जो हमारे पास चिनाब रिवर है ना उसी के right bank पर आपको और एक canal मिले तधी उसका नाम क्या है उसका नाम है प्रताब canal ये भी आपको याद रखना है काफी important है मारे लिए अगर बोला जाएगा कि कहां पर मिलेगी आपको जुमू में ही ये भी आपको मिलेगी और region कौन सा है वो भी आपको अकणूर region ही मिलेगा ये भी आपको याद रखना है अगर आपको बोला जाएगा ना कि इसकी length कितनी है वो है 36 km की इसकी length है किसकी प्रताब किनाल की और ये किसको water provide करती है जो हमारे पास अकनूर तासिल आता है उसी को ये क्या provide करती है water provide करती है अब इसमें land total कितना आता है इसमें 20,000 acres का land आता है ये भी आपको याद रखना है काफी important है हमारे लिए तो चलिए next path और एक project हमारे पास जुमूर रिजन में ही आता है वो है हमारे पास उसको हम बोलते है रवी तवी project उसको हम बोलते है क्या बोलते है रवी तवी project irrigation complex project उसको बोला जाता है और इसमें अगर आपको बोला जाएका ना क्या क्या आता है एक तो आपकी रवी के नाल आती है और दूसरा आपका तवी lift irrigation project आता है lift irrigation project आता है ये दो इस project में आते है और अगर आपको बोला जाएका ना कि ये कितने acres of land को water provide करती है ये 1.5 lakh acres of jumu region जो हमारे पास jumu plains आते हैं उनको ये water provide करती है ये भी आपको याद रखता है काफी important है देखें आप हम और एक important कैनाल यहाँ पे देखते हैं जिसका नाम मार्थन कैनाल है अब ये जो ये कैनाल है ये आपके कश्मीर के division में मिलती है mainly इसके अंटर कर जो area आता है वो है अनतना की आप याद रखोगे अब ये हमारे पास oldest कैनाल है जिसको किसने बनाया है लिलित अदितिया ने इसको बनाया है कब 8th century में ये आप याद रखोगे अब ये जो ये कैनाल है ना ये आपको इसकी जो length है ना वो आपको 50 km की मिलेगी दूसरी चीज़ अगर आपको बोला जाएगा कि ये किस river के bank पे आती है ये left bank of river leather के आती है ये भी आप याद रखोगे जहां से ये water भी लेती है इतना आपको याद रखना है अब इसके अंतरगत area कितना आता है जिसको ये water provide करती है वो है 9.5 thousand acres का land इसके अंतरगत आता है वो कौन कौन सा है वो है हमारे पास एक तो मटन का area आपके पास आता है दूसरा आपके पास दिछन पूरा आता है वो भी आप कवापूर और इसके अंतरगत अनतला के कुछ area आते है जिसको ये water provide करती है ये किसके बारे में था ये था मार्थन के नाल के बारे में अब और एक के नाल है आपके पास जो वुलल लैक के बैंक पे आती है उसका नाम क्या है जैनगीर के नाल काफी important है किसने बनाया है पहले इसको सुल्तान जैनल आबदीन ने इसको construct किया है जिसको अब बढ़शा भी कहते हो क्या कहते हो बढ़शा भी कहते हो काफी important है अगर आपको बोला जाएका ना कि इसकी लेंगत कितनी है वो है 47 km और water कहां से लेती है जो हमारे पास river मदूमती है ना वहां से ये अपना water लेती है मदूमती मैंने rivers के मैं बोला था किसकी tributary है I hope वो आपको याद होगा वो आप मुझे अभी बोलोगे comment section में तो अगर आपको बोला जाएगा ना इसके अंतरकत कितना land आता है वो आता है 13,300 acres का land इसके अंतरकत आता है अगर आपको बोला जाएगा ना कि अब ये irrigate किसको करती है वो भी ये बांडीपूरा के कुछ areas को irrigate करती है और mainly ये किसको irrigate करती है सोपूर को ये आप याद रखोगे काफी important है चलिए अब मौन करते है नेक्स्ट के ना और एक important कनाल हम यहाँ पर देखते है जिसका नाम है ललकुल यहाँ पर आपको एक word दिख रहा होगा कॉल ये कश्मीरी word है जो हम कनाल के लिए यूज़ करते है ये भी याद रखना ललकुल जो है ना इसकी लंग 3 किलोमेटर्स है और अगर बोला जाएगा ना कि पानी कहां से लेती है ये लेती है नुल्ला पुरू से कहां से पुरू से जो हमारे पास बोब हामा कुपवारा में है ये भी आप याद रखोगे और अगर पूछा जाएगा किन-किन एरियाज के फील्डस को ये वाटर प्रोवाइड करती है इर्गेट करती है वो है एक तो कुपवारा दूसरा है हमारे पास जिसको बोला जाता है उत्तर मच्छी पूरा ये भी आप याद रखोगे और फिर आता है द्रॉगमुला इसको भी ये वाटर देती है और इसके बाद आता है सोपोर और फिर आता है हंदवारा कौन आता है हंदवारा ये कुछ एरियाज है जिनको ये इरिगेट करती है इनके fields को ये irrigate करती है और total area इसके अंतरगत कितना आता है वो आता है 7500 acres का ये भी आप याद रखोगे काफी important है अब ये किसके बारे में था ये था ललोकल के बारे में अब हमारे पास कुछ और के नालस है उसमें आती है पहली शाखफुल के नाल क्या आती है शाखफुल के नाल एक तो है शराब कौल दूसरी है शाखफुल दो-दो अलग-अलग के नालस है ये जो ये शाखफुल के नाल है ना ये आपको कहाँ पे मिलेगी गांदर बल में मिलेगी और अगर पूछा जाएगा ना ये पहले किसके लिए यूज किये जाती थी ये की जाती थी पावर जनरेशन के लिए एलेक्टरिक पावर जनरेशन के लिए क्योंकि ये जो इसका फुलो है ना वो हाइर अल्टिटूट से है ये उपर से बहुत हाई से नीचे आती है अगर आप गांदर नबल गए होगे आपने इसको देखा होगा ये पहाड से नीचे आती है ये भी आप याद रखोगे अब ये दो विलेजिस को इर्गेट करती है दो विलेजिस के फील्ड को ये इर्गेट करती है वो आता है मानी गाम ये और एक आता है सफा पूरा इन दो के एरियाज को ये इरिगेट करती है ये भी आप याद रखोगे अब बात आती है पानी कहां से ये लेती है ये लेती है नुल्ला सिंसे कहां से नुल्ला सिंसे ये भी आप याद रखोगे काफी important है ये किसके बारे में था ये था शाखफुल के बारे में और एक है हमारे पास शराब कॉल ये भी आप याद रखें ये भी हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट बनता है जो ये शराब कॉल है ये हमारे पास कहां से वाटर लेती है ये हरवन लेक से वाटर लेती है और ये अगर जाही के जो आपके पास और चाड़ साते हैं उनको ये water provide करते हैं ये भी आप याद रखोगे काफी important है और एक है हमारे पास नुर कैनाल कौन सी है नुर कैनाल अगर पूछा जाएगा न कि लंगत कितनी है वो है 13 km और पानी कहां से लेती है ये लेती है जहलिम से और हमारे प कि मुझे इतना बोलोगे कि ये अंदरुकूत है कहां पै और अगर बोला जाएगा न कि इसको किस ने constructed करवाया है इसको construct किया है सुया सुया है ना great engineer किसका अवंती वर्मन का इतना आपको याद रखना है उसी ने इसको construct किया है और एक हमारे पास आती है दादी कुल ये भी आप याद रहोगे और अगर पूछा जाएका कि इसकी लेंगत कितनी है वो है 19 km पानी कहां से लेती है लिदर होगी पहले अनताग एरिया में जो भी fields आते हैं उनको ये irrigate करेगी उसके अलावा इसमें आता है एक तो आता है हमारे पास खुर्रम ये भी एक एरिया है उसके बाद बिछन पूरा उसको भी ये water देती है और इसके अलावा आता है सरहरना पूरा उसको भी ये क्याप करते है water provide करती है total इसके अंतरगत कितना आता है 8000 acres का लेंड आता है जिसको ये water provide करती है और एक important कनाल हमारे पास आती है इसका नाम है जनपूर कनाल ये जो ये कनाल है ना ये है कुलगाम में कहां पे कुलगाम में अब ये water लेती है विश्यू रिवर में जो आपको पता है कहा है वो है कुलगाम में इसकी जो total length है वो है 32 km कि किसकी जनपूर कनाल की जो इसके अंतरगत areas आते है जिनको ये irrigate करती है वो तो एक कुलगाम के areas आते है और जनपूर के areas आते है इनको आप याद रहोगे काफी important है total land अगर बोला जाएगा कि कितना आता है वो आता है 6000 acres का य ये भी important बनता है ये था किसके बारे मैं जनपूर कनाल के बारे मैं और एक denial आप याद रखिए जिसका नाम है अवन्तीपूर कनाल नाम से ही पता चलता है अवन्तीपूर कनाल कहाँ पै होगी अवन्तीपूरा में अब water किसको लेकिण provide करती है जो हमआरे पास памपूर के areas आ गाया था, 1953 में किसको जो इसमें कैरवा लैंड आता है उनको वाटर प्रॉइड करने के लिए इसको मतलब किया गया था यह आपको याद रखना है जो इसकी टोटल लेंग्ध है वो है 36 किलोमेटर्स यह भी याद रखोगी काफी इंपॉर्टेंट है, आपका बला ही हो जाए जिसका नाम है सुंबल के नाल, ये भी हमारे लिए important बनती है, अगर पूछा जाएगा ना कि water कहां से लेती है, ये लेती है नुल्ला सुखनाग से, और पूछा जाएगा कि इसकी length कितनी है, वो है 35 km की, इसकी total length, जो इसके अंतरकत areas आते हैं वो आते हैं सोनावारी से लेके, सोनावारी से लेके, कहां तक, जो हमारे पास शादी पूरा के areas आते हैं उनको ये water provide करते हैं, वो total कितना आता है, वो आता है 5000 acres आते हैं, 5000 acres of land, जिनको ये सुंबल कनाल irrigate करती हैं, ये भी आपको याद रखना है, अब आपके लिए एक easy question, आप मुझे बोलिए, ये सुंब कनाल कहां पर है, बहुत important है, मैंने सुंबल के बारे में बात की थी, आपको बस answer करना है, और एक important कनाल बनती है, हमारे लिए, बाबुल कनाल, क्या है, बाबुल कनाल, अगर पूछा जाएगा ना, कि ये length में कितनी है, ये है 22 km, इसकी length है, और पूछा जाएगा कि ये water कहा से लेती है, जो नुला फेरोजबूर है, वहां से ये अपना क्या लेती है, वाटर लेती है, ये प्याद रखोगे, ये कहां पे है, ये नुला फेरोजबूर, ये है टंगमारग में, अब जो हमारे पास ये land किसको प्रोवाइड करती है, जो भी area नीचे आता है, गुलमार कर्स का इसके अंतरगत लेंड आता है और इसको कब बनाया गया था इसको बनाया गया था 1956 में किसको बाबुल कनाल को यह आप याद रखोगे अब यह जो चीजे मैंने आपको बोली ना यह जो कनाल है इसके अलावा भी कुछ थोड़ी सी बचती है लेकिन मुझे नहीं लगत इसका जो कॉरेक्टा आंसर है वो है शापूर कंडी कैनाल यह इसका गया तो चलिया नेक्स्ट पर अब बोल रहा है कि कौन सी कैनाल इन जुमु एन कश्मीर है जो किसका पार्ट है नेशनल वाटर वे बन का काफी इंपोर्टेंट है वो है हमारे पास जहलिम कैनाल आप सब उने भी यही answer किया होगा चलिए मुवान करते है next question चलिए और यह question है आपके पास आपको बोलना है कि which canal is the major waterway in Jumu and Kashmir and Ladakh आपको बोलना है कि इसमें major waterway कौन सा है वो है इंदस कनाल यह भी आप याद रखोगे चलिए मुवान करते है आपको बोलना है कि कौन सी कनाल कनेक्ट करता है जहलिम रिवर को किसके साथ बारामुला डिस्ट्रिक के साथ इन Jumu and Kashmir Jumu and Kashmir में वो है बुलर कनाल आपके सामने और ही question है यह बोल रहा है कि वीच कनाल इन Jumu and Kashmir प्रोइड इस water to तवी irrigation project कोन करता है इसको water provide वो है हमारे पास कोन वो है शहफूर कंडी कनाल I hope यह भी आपने correct answer किया होगा हम मौन करते हैं next question यह देखे यह वाला question यह बोल रहा है कि वीच कनाल in Jumu and Kashmir is known for its historic significance and was constructed during the reign of महराजा रनबीर सिंग कोन सी कनाल थी वो जो महराजा रनबीर सिंग के दोर में मनाई गई थी वो थी हमारे पास रनबीर के नाल I hope यह questions को आपने easily answer किया होगा क्योंकि हमने यह सारे पीछे बढ़ लिए काफी important थे तो चलिए मौन करते हैं next देखिए इस question को बड़ा ही important question है और यह lakes के related है यहाँ पै जो यह question है न यह पूछ रहा है कि कौन सा lake प्रोवाइड करता है natural habitat किन के लिए जो migratory birds आते है जेंड के में बस इतना ही question है I hope इसको आप easily answer कर पाओगे और यह answer मुझे चाहिए comment section में जो भी जानता है वो comment section में answer करेगा अब यहाँ पै इस session को हम end करने वाले है आज से हम छोटे छोटे sessions लाएंगे ताकि हमारे topics है न वो quickly revise हो जाए बागी मिलते हैं कल किसी ओर topic के साथ तब तक इसको like करिए, share करिए और subscribe करिए तो चलिए, Allah Hafiz, take care